हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों bitcoin इस वक्त 58,400 पे है और मार्केट ने 4:30 PM पे यूएई टाइम के मतलब जो आपको कल बताया था मूव लिया ऊपर की तरफ, ठीक है। सिर्फ bitcoin ने ही नहीं, ethereum ने भी अच्छा मूव लिया, गोल्ड ने भी अच्छा मूव लिया। अगर टाइम मिला तो वो सब आपको दिखाऊंगा। और इसके अलावा कुछ कपल ऑफ क्वेश्चंस दोस्तों ने किए करते हैं, वो क्या उसे कहते हैं, कमेंट वगैरह में, उनका भी रिप्लाई मैं कर दूंगा। फिर हम टीए करेंगे, न्यूज़ पे बात करेंगे, फंडामेंटल पे बात करेंगे। अच्छा, एक मेरा भी दोस्तों से गिला ये होता है कि कुछ दोस्त बहुत जल्दी में कोई इतना टोटा सा या आधा सा या थोड़ी सी वीडियो देख के समझते हैं कि क्या उसका नाम है, मैसेज आपको डिलीवर हो गया। जब तक आप पूरी वीडियो नहीं देखेंगे, फंडामेंटल क्या कह रहे हैं, टीए क्या कह रहा है, तो आपको सही सिनेरियो का पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो इसलिए पूरी वीडियो देखा करें ताकि वो क्या उसे कहते हैं, कंप्लेन करने से बेहतर है कि आपको पहले ही पता हो कि आप क्या कर रहे हैं और आप ने किधर से ट्रेड लेनी है, कौन से ट्रेडिंग जोन है, ठीक है। मेरी कोशिश होती है कि आपको हर चीज़ ऐसे बताऊं जैसे कि एक ट्रेडर को पता होना चाहिए ना, ये नहीं कि आपको तुक्के लगवाने हैं जैसे कि सिग्नल देने शुरू कर दें और आप उससे कुछ सीखो ना। तो डेफिनेटली मेरे साथ जितने भी मेरे भाई हैं, मैं बहुत थैंकफुल हूँ। हमारा सारा ग्रुप ही वो है और हमारा वीआईपी डिस्कॉर्ड का ग्रुप भी वही है जो रियल ट्रेडर बनना चाहते हैं, जो मार्केट को टाइम दे के इसमें से अर्न करना चाहते हैं, ठीक है। तो खैर, अच्छा, एक तो मैं डिस्कॉर्ड, वीआईपी डिस्कॉर्ड कैसे ज्वाइन करते हैं उसकी भी दोस्तों ने पूछा, तो वो भी बता दूंगा कि आपको कहाँ से ज्वाइन होता है। दूसरा F2M funding account, अगर आप फंड लेना चाहते हैं और ट्रेड करना चाहते हैं, वो भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूंगा। और रेगुलर टीए करेंगे, हम देखेंगे कि मार्केट किस तरफ जा रही है और बुक मैप हमें क्या बता रहा है, हे ब्लॉक हमें क्या बता रहा है। मैं ज़रा ना ये चीज़ें ऑन कर लूँ और हम साथ ही स्टार्ट ले लेते हैं, ठीक है दोस्तों। अच्छा जी, इसको ना थोड़ा एक सेकंड लगेगा और फिर हम चलते हैं हमारे न्यूज़ की तरफ। इसको ज़रा ऑलराइट। अच्छा जी, satoshistep.com ये हमारी वेबसाइट है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जिन लोगों को कि जी डिस्कॉर्ड कहाँ से ज्वाइन करना, तो यहाँ पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। फंडिंग अकाउंट के लिए आप यहाँ से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। चैलेंज आप करेंगे तो आपको फंडिंग अकाउंट मिल जाएगा। अच्छा, जो लोग यहाँ से क्लिक करके फंडिंग अकाउंट यूज़ करते हैं और चैलेंज करते हैं, उनके लिए डिस्कॉर्ड और इंडिकेटर हमारा फ्री है, ठीक है ना, जो सतोशी स्टेप का इंडिकेटर है। जो हमारा यहाँ से क्लिक करके बायबिट बनाते हैं और ट्रेड करते हैं, उनके लिए भी हमारा फ्री है, ठीक है, वीआईपी और इंडिकेटर। फिर जो यूट्यूब के मेंबर उनके लिए भी फ्री है, ठीक है। तो बाकी आप क्या कर सकते हैं, आप डिस्कॉर्ड में आइए, ठीक है ना। डिस्कॉर्ड में आके मैं यहाँ पे आपको थोड़ा दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको नज़र आएगा एक्सेस के नाम से है हमारा एक चैनल, अगर मुझे याद हो, हाँ, VIP access request के नाम से, ठीक है। तो यहाँ पे आप आके आप एडमिन से बात कर सकते हैं कि जी हमें एक्सेस दे दें वगैरह, ठीक है। तो आपको वो एक्सेस दे देंगे, या वो जो भी है ना वो कैसे एक्सेस मिलती है वो आपको बता देंगे। तो ये हो गया कि डिस्कॉर्ड की एक्सेस कैसे मिलनी, और फंडिंग अकाउंट भी आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो बाकी satoshistep.com ये नीचे लिखा भी आ रहा है, टिकर आप देख रहे हैं वेबसाइट, तो यहाँ पे विजिट कीजिए और क्लिक करके आईडी वगैरह आप बनाइए, ठीक है। फियर एंड ग्रीड 29 है फियर। मैंने अगर आपको याद हो यही कहा था कि मार्केट जो है ना उसको स्लाइट ग्रीड एक्सट्रीम फियर की तरफ आना पड़ेगा before it goes very high, या हमारे पास बहुत अच्छी कोई न्यूज़ आनी चाहिए। फिलहाल दोनों में से कुछ भी ऐसा नहीं है। अच्छा, आज की जो हमारे पास न्यूज़ आई बहुत एक अच्छी स्कैल्पिंग के लिए मूव थी। अच्छा, सबसे पहले तो ये आ जाते हैं, ये सीपीआई डाटा जो है वो इतना कोई बड़ा फ़र्क नहीं आया है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 3.1 एक्सपेक्ट था लेकिन 3.0 आया, यानी 0.1 कह लें ज़्यादा अच्छा आ गया सोच से 0.1। और यहाँ भी अगर आप देखें 0.1 ज़्यादा अच्छा आ गया सोच से। तो मेनली कहने का मतलब, और यहाँ पे 0.2 ज़्यादा अच्छा आ गया सोच, तो बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन कम नहीं हुई है, बस 0.1 एक्स्ट्रा अच्छा आ गया है, ठीक है। अच्छा, नाउ ये तो आ गया डॉलर के लिए, इसको कह सकते हैं आप बुरा था, गोल्ड के लिए अच्छा था, गोल्ड ने ऊपर जाना ही जाना था। जैसे ही आया हमने स्कैल्पिंग शुरू कर दी, गोल्ड में स्कैल्पिंग की। आपको यही मैं कहता हूँ रोज़ाना कि आप इसको ना सीखें कि न्यूज़ प्ले कैसे करना है, it's very important. अगर आप न्यूज़ प्ले को आप हंड्रेड्स ऑफ पीपल वीडियो देखते हैं, उनमें से 10 बंदे भी सीख जाएंगे, they can make a huge money. थोड़ा रिस्की होता है स्कैल्पिंग, लेकिन इसमें बहुत पैसा बनता है, ठीक है। तो आपने सबसे पहले आपने न्यूज़ देखनी, जैसे न्यूज़ आ जाती है उसके बाद आप न्यूज़ प्ले कर सकते हैं। दूसरा ये था अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डाटा था, लेकिन आप देखें ये ग्रीन में आ रहा है, ठीक है ना, which means कि इसका थोड़ा सा असर इसने भी ज़ाहिर किया। अगर मैं एक एग्जांपल देता हूँ, अगर मार्केट को इस कदर यानी 10% ऊपर जाना चाहिए था let's say, तो मार्केट 10 की बजाय 8% ऊपर की तरफ जाएगी। मैं एक एग्जांपल एज एन एग्जांपल बता रहा हूँ, क्यों? क्योंकि ये वाला जो मार्केट था ये गोल्ड के लिए और मार्केट के लिए पॉजिटिव था, ये नेगेटिव था, तो इसलिए। अच्छा, अब बिल्कुल 4:30 को ही कल बहुत इंपॉर्टेंट डाटा आने वाला, फिर ये 6 PM वाला भी अच्छा इंपॉर्टेंट है अगर डिफरेंस बहुत ज़्यादा आ जाए, यानी 68 से 75 चले जाए या 50 चले जाए तो बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, जैसे एक छोटा डिफरेंस है तो ये भी बहुत मूवमेंट कर सकता है। बाकी पीपीआई डाटा तो है ही इंपॉर्टेंट, इस पर हम कल नज़र रखेंगे, आप लोग नज़र रखिएगा। एक और स्कैल्पिंग मूव आप कर सकते हैं अगर आप प्रैक्टिस करें अपनी तो। Key Bitcoin price metric drop to a 2 week low, is the bull market over? अच्छा, वो कह रहे हैं यार 25% ये नीचे की तरफ गया है और इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं इस आर्टिकल में कि मार्केट बहुत ज़्यादा बेरिश है और मार्केट बुल मार्केट ओवर होगी, ऐसा कुछ नहीं है। Bitcoin seller are trying to keep BTC price below. Definitely sellers का काम ही यही है, उन्होंने लो करना है, लेकिन बुल्स के साथ उनकी फाइट चल रही है। I think कि जब तक ए वन पुश लो नहीं अगेन कर लेते, ये नहीं मेरी पर्सनल थिंकिंग है, मार्केट ऊपर की तरफ नहीं जाएगी, ठीक है। आप इन आर्टिकल को खुद भी पढ़ा करें जो मैं स्पेशली आपको खोल के दिखाता हूँ। Bitcoin transfer cost fall to 2020 low, यानी 1900, सॉरी 2020 में जो प्राइस थी ना, ट्रांसफ़र फीस थी जो bitcoin की, वो $38 थी, वो इतनी नीचे चली गई और फिर भी माइनर वो कह रहे हैं कि वो प्रॉफिट में है। और इसके मेन रीज़न ये है कि माइनर की जो वो कहते हैं ना हार्डनेस होती है, वो ईजीनेस में चेंज हो गई है, वो उनका कह लें खर्चा कम लग रहा है अब, ठीक है ना, डिफ़िकल्टी उसे कहते हैं, हैश रेट कहते हैं, ठीक है, तो जिसकी वजह से ये लो हुआ। अच्छा, ये जब भी होता है ना मार्केट में, ये भी वंस इन अ वाइल या सर्कल में होता है, जब ये बहुत लो होता है उस दौरान जो माइनर्स होते हैं सेल नहीं करते हैं, उस दौरान माइनर जो हैं इसको जमा करते हैं अपने, क्या उसे बोलते हैं, बीटीसी को, और फिर मार्केट उसके बाद ऊपर की तरफ जाती है। क्यों? क्योंकि सप्लाई फिर कम हो जाती है। अब अगर ये नीचे की तरफ आ रहा है तो डेफिनेटली it's है तो लग तो ऐसे रहा है, लेकिन ये बेरिश है। लेकिन वही ना, जब बॉटम आ, ये एक साइन होता है कि बॉटम आ गया और इसके बाद आप एक्सप्लोड कर सकता है विद इन कमिंग वीक में और 2 वीक में ये एक्सप्लोड कर सकता है काफ़ी हाई, ठीक है। दूसरा इसमें bitcoin price faces major summer of 2021 style correction despite BCB will। अच्छा, ये बिल्कुल एक्यूरेट बता रहे हैं। मैं भी एक दो चीज़ें फिगर आउट करने की कोशिश कर रहा था ना कि जब मार्केट अब यहाँ से कहाँ तक जा सकती है। और अगर आप देखें जब इसने ऑल टाइम हाई किया था, ये नीचे की तरफ करेक्शन ली थी, फिर उसने उससे भी थोड़ा ऊपर ऑल टाइम हाई किया था और उसके बाद हम बेरिश सिनेरियो में घुसे गए। तो सिमिलर सिनेरियो, अगर हम एक ऑल टाइम हाई करके करेक्शन में और उसके बाद डेफिनेटली उससे ज़्यादा ऊपर जाके फिर ही कोई बेरिश सिनेरियो की तरफ हम निकलेंगे। This is what it is, ठीक है। तो I think इसको ऐसे ही लेना चाहिए। बाकी हमारा टीए भी हमें तकरीबन ऐसे ही साइन बताता है, वो टीए करते हुए उसमें बात करते हैं। वैसे अगर आप देखें तो इस वक्त स्ट्रॉन्ग सेल चल रहा है स्टिल, ठीक है, स्टिल कोई इतना बुलिश सिनेरियो नहीं है। अगर आप यहाँ पे टीएम ग्रेड भी देखें तो ये भी इतना बुलिश नहीं, जब तक ये ऊपर नहीं जाता ये समहाउ बुलिश नहीं होता है। तो मार्केट में अगर आप सिग्नल की भी बात करें तो लास्ट सिग्नल यहाँ पे बेरिश सिग्नल शो हुआ हुआ है मार्केट कैप में, ठीक है। तो अगर हम आल्ट कॉइन या बीटीसी के सीजन की बात करें, वो भी हम इस वक्त जो है वो कह लें BTC के ही सीज़न में है, जब तक मार्केट ऊपर नहीं जाएगी तो हम आल्ट कोइन सीज़न नहीं देखेंगे, ठीक है। दूसरा अगर आप आ जाएं, अच्छा इनको छोड़ते हैं, अच्छा यहाँ पे आ जाएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो हम रोज़ाना चेक कर रहे हैं, मैं रोज़ाना पॉइंट आउट कर रहा हूँ कि ये मार्केट जो है जब तक ये वाला डिफरेंस कम नहीं होता ना, मार्केट बहुत बुलिश नहीं हो सकती है। इनफ्लो ज़्यादा हो रहा है कॉन्टीन्यूसली और आउटफ्लो कम हो रहा है, ठीक है, जिसका मतलब है कि मार्केट में सेल अभी भी आएगा, बेशक मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है, राइट, लेकिन ये एक साइन है, इसको आपने नहीं भूलना है जब भी मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है कि यार अभी तो सेल आना चाहिए ना, क्योंकि ये चीज़ यहाँ पे आपको नज़र आ रही है, ठीक है। बाकी मैंने आपको बताया कि ये सेम चीज़ ethereum में नहीं है, तो BTC में सेल आएगा, जो कि क्या करेगा, डोमिनेंस को स्विच कर देता है, या ईथ BTC chart का जो मैं आपको दिखाता हूँ तो आपको याद हो, उसको फ्लिप कर देगा, जिससे क्या होता है वो ethereum डोमिनेंस बढ़ जाएगी और फिर आल्ट कॉइन डोमिनेंस बढ़ जाएगी, जो कि एक्चुअली मार्केट इस वक्त वेट कर रही है कंटिन्यूसली कि कब फ्लिप हो और BTC से ethereum में सारा सिनेरियो आए और हम ऊपर की तरफ जाएं। थोड़ा इस पर हम कंपैरिजन भी करेंगे थोड़ी देर में। अच्छा खैर, अगर हम यहाँ पे 4 आवर में देखते हैं तो इस वक्त ईथ और BTC काफ़ी ऊपर की तरफ आ गए हैं, ठीक है, 4 आवर में, which means के मार्केट थोड़ा बहुत और ऊपर जाके ओवरबोट जोन में जाके फिर नीचे की तरफ निकल सकती है। और अगर यही हम डेली में देखते हैं तो अभी हम मिड में फिर रहे हैं, ठीक है। तो what I expect कि मार्केट बस यहीं से घूम के दोबारा नीचे की तरफ आए और ऊपर की तरफ निकले, एज एन RSI fundamental अगर हम बात करें, ठीक है। और अलर्ट्स में अगर बात करें तो आप देख सकते हैं तकरीबन सेल के ही ज़्यादा अलर्ट आपको नज़र आ रहे हैं, एक आधा एक बाई का छोड़ के ना आप देख लें, आपको सेल का ये bitcoin कैश, आडा, GMT, PAXG, OM, VeChain, एवे, ये सारे आपको क्या सेल के सिग्नल दे रहा है, ठीक है। ये चीज़ अगर आप देखें ETF flow ये पिछले 3 दिन से पॉजिटिव हुआ है, अगर आपको ये नज़र आ रहा है, ठीक है ना। ये देखें कि तकरीबन 100 प्लस मिलियन, 200 प्लस मिलियन वो बाइंग कर रहे हैं। स्पेशली ब्लैक रॉक जो है उसने तकरीबन 300 मिलियन को बाई किया है पिछले 2 दिनों में, ठीक है, which is very positive और इंटरेस्टिंग, ठीक है। तो अगर ऐसे उधर से जर्मनी वाले सेल कर रहे हैं, ये बाइंग कर रहे हैं, उधर से अमेरिका वाले सेल कर रहे हैं, गवर्नमेंट्स की बात कर रहा हूँ, ये बाई कर रहे हैं, ऊपर से उधर से MT Gox का भी सिनेरियो चल रहा है, ठीक है ना, आप लोगों को पता है। इसलिए मार्केट का कोई बहुत ज़्यादा बुलिश होना बनता नहीं है, मार्केट के ऊपर पुश ले सकती है जब तक कोई अच्छी कोई बड़ी न्यूज़ भी तो आनी चाहिए ना। तो लेकिन यस, हमें ऑलवेज प्रिपेयर रहना चाहिए कि जैसी कोई अच्छी न्यूज़ आएगी then yes we will go up. बाकी यहाँ पे नीचे आते हुए हमने यहाँ काफ़ी क्या उसे कहते हैं लिक्विडेशंस की, इस जोन में आके फिर हमने कुछ लिक्विडेशंस की, इस जोन में आके हमने कुछ लिक्विडेशंस की, ठीक है। और इंटरेस्टिंगली अगर हम देखें तो अभी तक मैं इसको एक मिनट ठहरे, ठीक है ना, अभी तक अगर आप देखें तो ये जो है फंडिंग रेट, ये हमें कंटिन्यूसली पॉजिटिव ही नज़र आ रहा है ना, ये नेगेटिव नहीं हो रहा। ये नेगेटिव हो कुछ तो हमें वो होप हो के मार्केट थोड़ा ऊपर की तरफ पुश लेगी। तो मोर ऑफ the time अगर आप देखें तो आपको ये ऐसे ही नज़र आएगा कि ये पॉजिटिव ही चल रहा है, ठीक है। इसको ना ऐसे ये देखें पॉजिटिव ही चल रहा है। उसके अलावा ओपन इंटरेस्ट कोई ख़ास नहीं चल रहा, अनलेस ऊपर जाते हुए ओपन इंटरेस्ट खुला है। ओपन इंटरेस्ट अगर ऊपर जाते हुए खुला है, it is a positive sign for a market. एक मिनट ठहरे, मैं ना एक चीज़ ये चल नहीं रही। इसको मैं एक दफ़ा 4 आवर में और एक दफ़ा उसमें देखना चाहूँगा दिल्ली में, जहाँ हमें ज़रा पता चले कि हम कोई डाइवर्जेंस बना रहे हैं जो कि मार्केट में कोई अच्छा सिनेरियो दे सके। Come on come on come on come on, I think ये थोड़ा स्लो हुआ हुआ है, ठीक है। अच्छा, नीचे आते हैं। यहाँ पे अगर हम पिछले 12 घंटे का देखें तो हमने यहाँ से ये नीचे वो क्या इसको लेके ऊपर की तरफ निकले, नीचे मज़ीद हमारे पास खुल रही हैं क्या हमारे पास ना मज़ीद यहाँ पे वो कह रहे हैं लिक्विडिटी आ रही है। कल याद होगा जब यहाँ पे थे आपको मैंने बताया था कि इस लिक्विडिटी को तो पकड़ने जाएंगे, तो ये जो हमने दो पुश ली ऊपर की लिक्विडिटी हमने तकरीबन सारी खा ली है वहाँ से। अगर 3 मंथ में आए तो आपको क्लियरली नजर आएगा कि मार्केट अगर 60,000 पे चले भी जाए तो मार्केट को एक पुश नीचे दोबारा लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी बीटीसी की लिक्विडिटी नज़र आ रही है आपको। फिर यहाँ पे अगर आप देखें तो कंटिन्यूसली ओपन लॉन्ग्स डेल्टा बढ़ रहा है, तो अगर मार्केट मज़ीद थोड़ा ऊपर जाए, मज़ीद बढ़ेगा तो मार्केट नीचे की तरफ पुश लेने के लिए ज़रूर आएगी। और यहाँ पे ये वाला देखें ना, यहाँ पे ये जो लॉन्ग है एक और ये वाली लॉन्ग है, ये हैवी लॉन्ग है 350 मिलियन की, तो मार्केट नीचे की तरफ आएगी, ऐसे ही छोड़ के ऊपर की तरफ नहीं जाने लगी है, ठीक है। ethereum की तरफ देखें, ऊपर की ये लिक्विडिटी उसने उसके पास अच्छी वाली हो गई थी, उसने आज उसको ख़त्म कर दिया, अच्छा पुश लिया ethereum ने भी ऊपर न्यूज़ प्ले के साथ। समझ लें बीटी से भी ज़्यादा ethereum ऊपर की तरफ निकला, अगर याद रहा तो टीएम में वो भी दिखा दूंगा अभी आपको। अच्छा, अब ऊपर की तरफ तो निकल गया, लेकिन इसके बारे में क्या ख्याल है? ये अभी तक इसको मिस किया हुआ है जो कि 2770 पे है, 2770 पे। तो मार्केट को तकरीबन इस लिक्विडिटी को पकड़ने के लिए आना है ना। डेफिनेटली थोड़ा न्यूज़ या थोड़ा सरप्राइज मार्केट देगी, उसके लिए उसको कोई ना कोई न्यूज़ चाहिए होगी, या वी वो क्या उसे कहते हैं, जैसे वी शेप होती है वैसे रिकवरी उल्टी कर देगी और मार्केट रिवर्स कर लेगी, नीचे की तरफ आ जाएगी। तो मोस्टली ज़ाहिर है न्यूज़ प्ले होता है तो न्यूज़ को ही ढूंढा जाता है, रीज़न बनाई जाती है मार्केट का नीचे की तरफ आना। ये this is what market makers do, ठीक है। इसको मैं करता हूँ बंद। बुक मैप एक नज़र देख लेता हूँ। बुक मैप में अगर आप देखें इस वक्त 3250 तक हमारे पास ऑर्डर है, ठीक है ना, 3250 तक। और एक्चुअली 3250 पे हमारे पास गोल्डन पॉकेट है, जो आपको मैंने मेरा ख्याल अब दिखाई यहाँ पे शेयर की होगी ना हमारा डिस्कॉर्ड में। आपको पता है कि डिस्कॉर्ड में हर वक्त आपके साथ हर चीज़ ये शेयर, देखें ना, ये 3250 पे लगी ना ईद की, ठीक है ना। तो 3250 मार्केट इस वक्त तकरीबन यहाँ तक आ चुकी है, तो मार्केट यहाँ या यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा आ जाएगी। ethereum का टीए करते हुए बात करते हैं, ठीक है। बाकी अगर आप देखें तो इसके बाद अगर मार्केट उस जीपी को क्रॉस नहीं करती है तो मार्केट दोबारा नीचे की तरफ इजीली आ सकती है। उसके पास नीचे की तरफ ही ज़्यादा ऑर्डर लगे हैं और 2500 तक ऑर्डर लगे, मेन 2800 कह लें, वही 2700 2800 जो हम अभी बात कर रहे थे लिक्विडिटी के, ठीक है। बीटीसी की तरफ अगर आए तो सिमिलर सिनेरियो है कि मार्केट 60,000 मैं बल्कि ना इसको मज़ीद करके देख रहा हूँ, हाँ 60,000 पे हमारे पास तक ऑर्डर ही हैं, बहुत ज़्यादा इससे ज़्यादा ऑर्डर नहीं है, ठीक है। अगर आप देखें, मैं इसको जितना भी कर लूँ ना तो समहाउ मार्केट जाएगी स्लाइड सा ऊपर नीचे यार, यही 55,000 पे हमारे पास बहुत ऑर्डर है, 52 और 51 पे हमारे पास बहुत ऑर्डर है। तो market, I think market will find the reason to come back down, ठीक है। बाकी 70,000 पे हमारे पास कुछ अच्छे ऑर्डर आए हैं, इन पे नज़र रखेंगे 70 और 72,000 पे, ठीक है। ये खैर बहुत अभी दूर की बात है, लेकिन ये रिसेंट ऑर्डर आए हैं 755 जो भी ये आए हैं, ठीक है। टीए की तरफ आते हैं क्विकली। सबसे पहले डेली में हम इस वक्त बीटीसी के, और बीटीसी में अगर आप देख लें तो ये वो ट्रेंड लाइन है जो मैंने आपको कहा, ये जो फर्स्ट साइन होगा ना कि हम इसको क्रॉस कर लें तो फर्स्ट कंफर्मेशन है कि हाँ जी हमने कर लिया पॉजिटिव। उससे पहले मैंने आपको कल एक और चीज़ कही थी डेली में, ये क्या है, ये 200 EMA हम कितने दिन से नहीं क्रॉस कर सके। हम एक दिन ये है जब हम नीचे आए 2 3 4 5 6 7 8, आठवां दिन है इस वक्त, आठवीं कैंडल है। और 8 डेज़ के बाद भी अगर आप इसको क्रॉस नहीं कर सकते, डेफिनेटली आपकी डेस्टिनेशन जो है कम से कम जो है ना ये प्रीवियस लो है ना, इसको एक दफ़ा नीचे लेके ही मार्केट दोबारा ऊपर उठेगी, ये ज़हन में रखिएगा, ठीक है। तो मार्केट आजकल में मूवमेंट लेगी, हो सकता है वीकेंड में मूवमेंट ले ले, लेकिन ये कंफर्म हो जाएगा कि मार्केट 200 EMA cross नहीं कर पा रही है, which means market is going down। तो ये इस बात को आप ज़रूर ज़हन में रखिएगा। हमारे पास बुलिश की बजाय बेरिश साइन होगा। हाँ, मार्केट ने आज क्रॉस कर दिया तो फिर मार्केट कल इसको भी टेस्ट करने के लिए जाएगी, फिर यहाँ पे देखेंगे कि मार्केट को ऊपर की तरफ जाना है या नीचे की तरफ जाना है, ठीक है। ये तो हमारा ओवरऑल सिनेरियो हो गया डेली में। अच्छा, ये दूसरा, ये हमारे पास यहाँ पे मंथली लेवल है, मंथली जोन आप देख लें, मंथली जोन में है क्या उसका नाम है, मंथली जोन जब तक क्रॉस नहीं होगा हम डेफिनेटली बुलिश, मेन बुलिश नहीं होंगे, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास एलियट वेव, अच्छा ये है एक। <clears throat> अच्छा यहाँ पे भी आपको पता है जाते हुए एक तो ये मंथली जोन है, दूसरा ये हमारे पास गोल्डन पॉकेट है। ये रेजिस्टेंस होगी जब मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी। तो मार्केट अगर ऊपर चले जाती है ना, तो अब मैं आपको एक बात बताऊँ, यहाँ से अगर आप ले लें मार्केट फुल ऊपर जाती है, 61,000 ये है और इसको ऊपर की तरफ ले जाएं 62,000, यानी 61 से 62 का वो जोन है यहाँ से मार्केट को अच्छी रेजिस्टेंस मिलेगी, स्पेशली 61 में यहाँ, और मार्केट दोबारा नीचे की तरफ आ सकती है। और इन that case अगर हम यहाँ से रिजेक्शन लेके आते हैं, मार्केट यहाँ तक गिरेगी, ठीक है ना। इस चीज़ को आप एक बार ध्यान में रखें। इसके क्रॉसिंग की सूरत में यस हम ऑल टाइम हाई करेंगे 1 2 3 4 5 जो हमने आपको मेरा ख्याल है यहाँ पे, हाँ ये एलियट वेव बताई हुई है, ठीक है ना। ओहो एक सेकंड है, इसको मैं ज़रा लॉक कर लूँ, हाँ ठीक है ना। तो ये बताइए, क्योंकि मार्केट अगर इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस नहीं करती तो मार्केट यहाँ से नीचे आके फिर 1 2 3 4 5 करेगी। अगर क्रॉस कर लेती तो यहीं से फिर 1 2 3 4 5 करके ऊपर की तरफ निकलेगी मार्केट। ये बात ध्यान में रखिएगा। तो हम इस पर रखेंगे नज़र, ठीक है। आ जाते हैं शॉर्ट टर्म में, बल्कि ethereum पे एक नज़र रख लें। ethereum पे हम डेली पे एक नज़र रख लेते हैं। अच्छा अच्छा जी, ethereum पे एक तो हमारे पास यहाँ पे आप देख सकते हैं, मेरा 4 आवर में शायद लगी होगी। अच्छा यहाँ पे नहीं लगी मुझे ना, एक सेकंड ठहरिए, इसको BTC पे ले जाके इसको डबल खोल लेता हूँ, ठीक है, और इसको मेरा ख्याल है ट्रिपल भी खोल लूँ तो। अच्छा सबसे पहले तो मैंने ना ये पर्पसली ये किस लिए खोला मैं आपको बता दूँ थोड़ा सा ना, एक मिनट नीचे की तरफ आते हैं, ठीक है। ये देखें 4 आवर में आ जाएं, ये BTC में हम उस टारगेट के पास के, अगर हम यहाँ पे आ जाएं, क्या उसका नाम है, हमने एक अच्छी पुश ऊपर की तरफ है, बिल्कुल GP के पास गए, ठीक है। गोल्ड में आ जाएं, वो जैसे न्यूज़ प्ले हुआ ना, ये सारी कैंडल्स तब की तभी बनी ना, स्पेशली यहाँ से न्यूज़ प्ले हुआ, मार्केट ने यहाँ से पुश ली नीचे आके, और फिर एकदम ये 15 मिनट की कैंडल होगी, अगर मैं आपको दिखाऊँ ना, 15 मिनट में मार्केट ऊपर चली गई थी, ये देखिए, ठीक है ना, 15 मिनट में मार्केट ऊपर की तरफ चली गई थी। तो बड़ा अच्छा न्यूज़ प्ले किया मार्केट ने, ठीक है। इसको मैं जस्ट आपको ना गोल्ड का दिखाना चाह रहा था। अच्छा आ जाते हैं यहाँ पे, इसको खोल लेते हैं, ठीक है जी। ये देखें जी हमारे पास ये जो चैनल बन रहा है ना, मार्केट इस वक्त इस चैनल को क्रॉस करके ऊपर बाहर की तरफ निकली हुई है, ठीक है, और दोबारा इस वक्त आ रही है। लेकिन मेरा ख्याल इसने 4 आवर भी कंप्लीट कर लिया हुआ है, let me सी, नहीं कंप्लीट किया। अच्छा ये देखें इंटरेस्टिंगली कि मार्केट अगर अंदर क्लोज कर रही है तो वो क्या कर रही है, 4 आवर के अंदर ही है। मार्केट ने क्या किया, कुछ नहीं किया, और इसके बाद मार्केट दोबारा नीचे की तरफ आ सकती है, ठीक है। तो I think अगर यहाँ से वो क्लोज करके दोबारा बाहर भी निकलती है ना, बड़ा ईजीली आप यहाँ इससे ऊपर अगर मार्केट अंदर क्लोजिंग करती है, इसके ऊपर आप स्टॉप लॉस रख सकते हो या इस जीपी से ऊपर स्टॉप लॉस रखते हो। मार्केट समटाइम फ्रंट रन करती है। फ्रंट रन का मतलब होता है कि एक्चुअल टारगेट से थोड़ा पहले ही काम खत्म कर लो, ठीक है, फुली टारगेट पे नहीं जाओ क्योंकि बाकी लोग भी वेट कर रहे हैं। अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल बीटीसी ईथ की ही आपको पता है हमेशा कॉपी करता है, तो मैंने ये भी डिस्कॉर्ड में शेयर किया हुआ है, दोबारा भी कर दूंगा कि हमने बुलिश जब भी होना है ना, इस सिनेरियो को क्रॉस करने के बाद होना, इससे पहले नहीं होना। ये जो ट्रेंड लाइन है, it's a very simple logic, ठीक है। जब आपने ethereum में इस ट्रेंड लाइन को क्रॉस कर लिया ना तो आप बुलिश हो, ठीक है। इमीडिएट आप लॉन्ग लगा सकते हो, कोई भी कैंडल यहाँ पे आवरली 2 4 आवरली क्लोज होती है ना, तो आप यहाँ पे लगा सकते हो, ऊपर की तरफ जा सकते हो ना। हमेशा बाकी दूसरी साइड पे आ जाते हैं। दूसरी साइड पे हम एक अगर जोन में काम कर रहे हैं ना, ये हमारा इस वक्त जोन है बीटीसी का, और एक मिनट ये दूसरा जोन भी दिखाते हैं। <clears throat> ये हमारे पास जोन है, क्या उसका नाम, ईथ का। तो हमेशा एक बात को अपना ज़हन में रखिए, जैसे ही आप जोन के ऊपर वाले हिस्से में आते हैं, मैंने कल भी इस बात को आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी, तो हमने सिर्फ सेलिंग का सोचना है। जैसे ही हम किसी भी जोन के नीचे वाली साइड पे आते हैं, हमने सिर्फ बाइंग का सोचना और स्टॉप लॉस लगाना। कभी भी हमने बुलिश या बेरिश नहीं होना जब तक मार्केट, जैसे मार्केट यहाँ से ऊपर नहीं चले जाती, हम बुलिश नहीं हो सकते। तो अगर आप देखें, अगर आप यहाँ तक आके आपने देखा मार्केट रिटर्न ले रही है और आपने सेल किया हो, तो आप बड़ा इजीली इसको कर सकते हैं ना। मिड पॉइंट पे कुछ भी करने का इतना कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होगा, यहाँ पे नीचे आने का वेट करें, ठीक है। दोनों सिनेरियो में बात करूंगा। अब मेरी नज़र में जब तक ये जब 4 आवर्स को दोबारा अभी उन्होंने अंदर ही रखा हुआ है, तो नेक्स्ट 4 our की कैंडल या पूरा वीकेंड ऐसे ही गुजार, देखें ना इस ethereum को ऐसे ही गुजार के यहाँ से टेस्ट करके नीचे की तरफ है। लेकिन इस वक्त मेन क्या सिनेरियो चल रहा है, ठीक है ना, जो भी आपका लुब्बे लबाब है इसका लिक्विडिटी को देख के और बुक मैप को देख के, मार्केट को इस जोन में आना चाहिए एक बार, मार्केट को इस जोन में आना चाहिए एक बार, ठीक है। तो मोर आइडियलिस्टिक यही होगा कि मार्केट जब भी इस जोन को रिजेक्शन लेती है, आप इसमें शॉर्ट करें, पीछे इसका वो लगा दें। लॉन्ग आप तब तक नहीं, यहाँ से लॉन्ग इस जोन में तो कहीं भी नहीं लगा सकते, यहाँ पे कहीं भी लॉन्ग नहीं लग सकती। यहाँ पे जब तक आपकी ये दोनों वाइट ट्रेंड लाइंस क्रॉस होकर मार्केट नहीं बैठती, लॉन्ग नहीं लग सकती। ये सिर्फ शॉर्ट जोन है। और लॉन्ग जोन आपके क्या होंगे, हमेशा मार्केट का जो नीचे वाला जोन होगा, इस पे रिएक्शन देखें कि आप मार्केट दोबारा ऊपर जाके फिर ऐसे आ रही है, ठीक है ना, मार्केट बिल्कुल ऐसे कर सकती है। और मार्केट जो है सीधा ही नीचे गिर के ऊपर की तरफ जा रही है, तो फिर आपने मेजर लॉन्ग का ये जोन है हमारा 51 का। और मुझे पर्सनली ये लगता है मार्केट आपको कितना भी बुलिश कर देना, लेट से बाहर भी निकला है तो वो रिजेक्शन लेके यहाँ से फिर वापस आ जाएगी। जब तक हम इस लिक्विडिटी को नहीं उठा रहे हैं ना, मेजर लिक्विडिटी को, मार्केट का ऊपर जाना रियलिस्टिक बनता ही नहीं है, ठीक है। इसी तरह अगर आप देख लें, आज गोल्ड ऊपर की तरफ जा रहा है, लेकिन बीटीसी अपना ही सिनेरियो कर रहा है, ठीक है। बीटीसी यहाँ पे 4 our candle को अगर लेट से ख़त्म भी कर लेता है, दोबारा ऊपर की तरफ भी चले जाता है। कंटिन्यूसली आपको साइकोलॉजिकली मूव कर रहा है, ठीक है। हमारे एक टीचर कहते होते थे कि क्या उसका नाम है, जब आप ट्रेड लगाते हो ना तो आप नॉर्मली बंदे का IQ 110, 120, 150 होता है। कहता है जब भी आप लगाएंगे अपनी ट्रेड लगा लेते हो तो आपका IQ आपके शू साइज के बराबर हो जाता है, यानी आपकी अकल इतनी माउफ हो जाती है कि आप का IQ 110 से 10, 8, 9 हो जाता है, यानी इतने आप डम्ब रिएक्शन करने लग जाते हो, ठीक है। इसलिए सिर्फ जोन टू जोन प्ले करें। आप इस जोन में देखें, ये हमारे पास जोन है, फिर यहाँ नीचे आता है ये जोन है, फिर हमारे पास ये जोन है, ठीक है ना। हमने क्या करना है, जब भी जोन में आया रिजेक्शन ली, हमारा ये शॉर्ट का जोन है, यहाँ से हमें बाइंग जोन है, यहाँ से हमारा बाइंग जोन है। अदरवाइज मार्केट जब इस बॉक्स को क्रॉस करती है, हम ठीक है बाइंग जोन उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, उसके अलावा नहीं करेंगे, ठीक है। तो वीकेंड है इसलिए मैं आपको बड़ी तफसील से बता रहा हूँ, क्योंकि वीकेंड मैं भी अब 2-3 दिन इंजॉय करूँगा, घूमे फिरेंगे और साथ में ट्रेड करेंगे, तो मैं वीडियो बनाने का सिनेरियो नहीं होता है, ठीक है दोस्तों। बाकी ethereum में भी सिमिलर सिनेरियो आपको नजर आ रहा है। मैं ये दोनों पिक्चर आपको डिस्कॉर्ड में भी शेयर कर दूंगा। कोई ख़ास अपडेट हुई तो ज़रूर बताएंगे। कल का PPI data I think market wait कर रही है। कल का PPI data जब आ जाएगा ना, उसके बाद मार्केट एक होता है इकट्ठे मिलके मूव लेना, उस दौरान मार्केट सिर्फ टाइम स्पेंड करेगी। और मैं कल आपको VIP में डिस्कॉर्ड में अपडेट कर दूंगा नॉर्मली के क्या सिनेरियो होगा, ठीक है। कल आपको याद होगा हमने कल भी आपको यही कहा था कि यही जोन है, इससे ज़्यादा हम इस वक्त तक जब तक नहीं जाते हम बुलिश कभी भी नहीं हो सकते, ठीक है। तो आप इस चीज़ को एक्सपेक्ट करें कि मार्केट यहाँ से इस तरफ आएगी, स्पेशली जब ये मुझे देखें आवरली ख़त्म हुई है हमारी। अच्छा आवरली, अच्छा इस आवरली को देखें, अगर आप ट्रेड में नहीं है ना तो ये आवरली अगर इससे नीचे ख़त्म होती है ना, या इस वी वैब से नीचे ख़त्म होती है, तो आप शॉर्ट कर लेना, क्योंकि मार्केट फिर यहाँ तक आ जाएगी, ठीक है ना, अगर इससे नीचे ख़त्म होती है, अगर आप ट्रेड में नहीं है। अदरवाइज यही वो जोन था जहाँ से आपको ट्रेड में एंट्री लेनी थी, ठीक है। आप ये देख रहे हैं कि ये लगी हुई है सपोर्ट, जब वो नीचे आया उसने इसको अच्छी तरह अभी जाके टेस्ट कर लिया और अब मार्केट नीचे की तरफ आ रही है, ठीक है। और जैसे ही आप वीवाप को भी क्रॉस कर लेते हैं तो आप एक्चुअल बेरिश हो जाते हैं, जो आपको तकरीबन नीचे की तरफ लेकर, तो आप फिर दोबारा शॉर्ट में एंट्री ले सकते हैं अगर आप शॉर्ट में नहीं हैं। और ये 37 मिनट अभी पड़े हुए हैं, जब तक वीडियो लोड होगी आपको इस चीज़ का भी पता चल जाएगा कि कैंडल ये कहाँ पे क्लोज हुई, ठीक है दोस्तों। आपके लाइक और कमेंट से सपोर्ट होती है, और दूसरा हमेशा कोशिश करें मार्केट को टाइम दें। दूसरा मार्केट आपको ना रोज़ाना सिग्नल नहीं देती है ट्रेड का। एक अच्छा कह लेना टिप थोड़ी सी मैं देता जाऊँ अगर आप समझ सकते हैं, ठीक है। अगर आप लॉन्ग टर्म ट्रेड करते हैं या करना चाहते हैं, आप एक बात ज़हन में रखिए, एक तो वीकली आपके पास 1 या 2 दिन अच्छे होंगे ट्रेड के लिए, ठीक है, आपने उनको पकड़ना होता है। दूसरा, मार्केट आपको साइन रोज़ाना नहीं देगी ट्रेड का, ठीक है ना। इस वक्त आप देख लें, बड़ा अच्छा उसने साइन दे दिया, यहाँ पे आपको स्विंग फेलियर पैटर्न कर दिया, ठीक है, लिक्विडिटी ऊपर से उसने उठा ली, मार्केट नीचे की तरफ आ गई। अगर नीचे क्लोजिंग कर देती है तो इससे अच्छा और बेरिश साइन क्या होगा कि मार्केट कंटिन्यूसली नीचे की तरफ जा सकती है। तो मार्केट ना साइन देती है एक दफ़ा या 2 दफ़ा वीकली, आपने सिर्फ वो पकड़ने होते हैं। दूसरा, हमें रोज़ाना नहीं पता होता कि आज, अच्छा एक कुछ दिन हमें पता होता है कि अभी मार्केट बुलिश है, कुछ दिन हमें पता होता है मार्केट बेरिश है। जब साइडवेज पे होती है ना तो हम मोस्टली कंफ्यूज होते हैं कि मार्केट यार ऊपर जाएगी या नीचे की तरफ जाएगी, ठीक है। तो मार्केट इस वक्त जब यहाँ से रिजेक्शन लेती है ना और इन सब मेजर क्या इसे कहते हैं EMAs को क्रॉस करके VWAP को क्रॉस कर देती है, VWAP बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हम टोटली बेरिश हो जाते हैं कि हाँ जी अब मार्केट नीचे की तरफ जाएगी। मार्केट दोबारा भी ऊपर की तरफ अगर जाए तो आप फिर यहाँ से शॉर्ट पकड़ सकते हो और देख सकते हो कि मार्केट नीचे की तरफ आती है या नहीं। लॉन्ग आपने कब तक नहीं पकड़नी जब तक आप इसको क्रॉस नहीं करते, ठीक है। अपना साइकोलॉजी को चेंज ही नहीं करना, बायस को, इसको कहते हैं ना बायस को, यानी अपना ज़हन बना लिया हमने कि नहीं अभी नीचे ही जाना, अभी नीचे जाना, जैसे ही इसको क्रॉस करेंगे हम फ्लिप कर जाएंगे साइकोलॉजी, क्योंकि आपने किसी भी साइकोलॉजी से शादी तो नहीं करनी ना कि आप उसके साथ पक्के ही बैठ जाना, ठीक है। जो रियल ट्रेडर है वो साइकोलॉजी को बदलता रहता है मार्केट के हिसाब से कि मार्केट किस तरफ जाएगी, क्या करेगी, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। Take care and love for your support. Good day, bye bye.